नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल shivaago.com पर स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं mithun lagna के जातकों को कौन कौन से रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। हम लग्न की बात कर रहे हैं तो हम ग्रहों के हिसाब से भी थोड़ा सा बताएंगे कि भाई ग्रहों की जो प्लेसमेंट है उसके हिसाब से कौन सा रुद्राक्ष पहनना चाहिए। और आप अपने एस्ट्रोलॉजर से ही पूछ सकते हैं कि भाई ग्रहों की जो स्थिति है, कौन से घर में क्या बैठा हुआ है, उसके हिसाब से आपको रुद्राक्ष बताएंगे वो। रुद्राक्ष आप जब भी लें तो लैब द्वारा प्रमाणित लें। महंगे रुद्राक्ष जो हैं वो यदि एक्सरे रिपोर्ट के साथ में हुआ तो और ज़्यादा अच्छा है। रुद्राक्ष पर ग्रहों के साथ देवताओं का वास होता है और रुद्राक्ष साइज में थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा हो, जितना ज़्यादा बड़ा हो उतना ज़्यादा इफेक्टिव होगा। नो डाउट थोड़ा सा प्राइस उसकी ज़्यादा होगी, जो बड़े साइज़ के या बड़े दाने के जो रुद्राक्ष होते हैं प्राइस हमेशा उसका ज़्यादा होता है। shivaago.com से आप इसे प्राप्त कर सकते हैं, जेन्युइन ऑथेंटिक लैब सर्टिफाइड। तो चलिए हम आपको बताते हैं mithun lagna के हिसाब से। तो देखिए, प्रत्येक लग्न के लिए एक ग्रह ऐसा होता है जो योग कारक होने के कारण शुभ फलदायी होता है,
मुंबई नगर गोत्र उच्चारः बाला गोत्रस्य एम श्रीनिवास यजमानस्य सकुटुम्बस्य सकलकामना
और यदि ये ग्रह कुंडली में बलवान हो और पाप ग्रह से प्रभावित ना हो तो एक इकलौता ग्रह आपको उन्नति के शिखर पर पहुंचा देगा।
कामना संसिद्धि सभायां सर्वत्र
अतः इसका रत्न धारण करना और विशेष फलदायी हो जाता है, चमत्कारिक प्रभाव देता है। परंतु यदि यह अशुभ भाव में अशुभ ग्रहों के प्रभाव से ग्रस्त हो तो फिर जातक इस योग कारक ग्रह के चमत्कारी प्रभाव से वंचित रह जाता है। तो ऐसी स्थिति में अशुभ भाव जनित अशुभता को नष्ट करने के लिए रुद्राक्ष धारण किया जाता है। योग कारक और बलि ग्रहों के प्रभाव को बढ़ाने के लिए रत्न धारण करना चाहिए। वहीं पर अकारक, नीच राशिस्थ और अशुभ भाव में स्थित ग्रह के शुभ फल प्राप्त करने के लिए रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। अब रहा mithun lagna. देखिए, mithun lagna के लिए बुध, शुक्र और शनि योग कारक है, इसलिए आप panna, हीरा और neelam धारण कर सकते हैं। परंतु शुक्र द्वादशेश और शनि अष्टमेश भी है, इसलिए इनका पूर्ण फल प्राप्त करने के लिए चार मुखी रुद्राक्ष भी आप साथ में धारण कीजिए तो पूर्ण फल प्राप्त होगा।
अब जहाँ तक रत्न का सवाल आता है तो रत्न आप जब भी पहने हमेशा एस्ट्रोलॉजर की सलाह पर पहने। अभी सूर्य, चंद्रमा और मंगल की शुभता के लिए 1, 2 और 3 मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। अब जब हम 1, 2 और 3 की बात करते हैं तो एक मुखी रुद्राक्ष जो है आपका रामेश्वरम का काजू शेप वाला होगा। एक मुखी नेपाल का मिलना दुर्लभ है, मतलब बहुत दुर्लभ रहता है। तो आज अंडर डेवलप्ड रुद्राक्ष होते हैं जिसे एक मुखी बोल के लोग बेचते हैं कि भाई एक मुखी है, पर एक्चुअली में अंडर डेवलप्ड होता है। एक जो लाइन है उसकी वो पूरी तरह से डेवलप होता है, बाकी डेवलप नहीं हो पाते हैं। पर उसका रिजल्ट नो डाउट अच्छा है, वो भी थोड़ा महंगा ही होता है। दूसरा है सवा रुद्राक्ष जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं एक मुखी की जगह पे, वो भी काफ़ी प्रभावी होता है। अभी गुरु के केंद्राधिपति दोष के कारण गुरु का रत्न pukhraj अशुभ फलदायी होता है। अतः गुरु के शुभ फल के लिए आप पांचमुखी रुद्राक्ष माला पहन सकते हैं या फिर पंचमुखी रुद्राक्ष धारण कर सकते हैं। साइज बड़ा होगा तो और ज़्यादा अच्छा होगा। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पर स्वागत है। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।
तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।